कोशी नदी का बढ़ते जलस्तर ने पिछले 33 वर्सों के रिकार्ड को तोर दिया है 14 अगस्त के अहले सुभा पानी के जलस्तर बढ़ने से सुपोल जिला प्रेशासन सहित जल संसात्र बिभाग हाई अलर्ट हो गई है और लगाता टटबंदों की निगरानी करने लगी है टटबंद के अंदर बसे लोगों को सुरक्षित जगह जाने का निर्देश दिया गिया है कई जगह टटबंद के अंदर बसे लोगों को रेस्क्यू कर बाहर निकाला भी जा रहा है कुछी तत्बन के जिन अस्पर पर दबाव बना हुआ है ऐसे अस्पर का जल संसादन विवाग की अधिकारी लगातार दोरे कर रहे है बाड सुरक्षात्मक कारे की चोकसी बढ़ा दी गई है अस्परों की चोकसी बढ़ा दी गई है इसी करम में सुपोल जिलादिकारी कोशल कुमार कोशी बराज पहुँचे और स्थिती का जायजा लिया जिलादिकारी ने इस्थिती को पूरी तरह से नियंतरन में बताया है उन्होंने कहा कि 14 अगस्त के सुबह 4,62,000 क्यूशिक पानी छोड़ा गया था लेकिन अब कोशी के जलस्तर में लगाता गिरावट देखी ज जो पाने देर राज से भारती प्रभाग में छोड़ा गया था वो जिले के विनित प्रिखंट से गुजरेगी इसलिए तत्वन्द के अंदर बस लोगों को अलर्ट किया गया है सबी लोगों को शुरक्थित जगह जाने को निर्देश दिया गया है पानी कम होने के बाद ही वो वापस अपने जगह लोट सकते हैं पानी पास हुआ है वो हमारे पास करेगा पानी आने पे पहले वो निकल जया है वहाँ पर पानी जैसी खतम होगा थे जब पास होना हो जाए तब मुझे गजा सकते है बता दे कि सुपोल में कोशी नदी उफान पर है 14 अगस्त शुबर नेपाल प्रभाग कोशी बराज से 4,62,000 क्यूसित पाने को डिसार्ज किया गया था जो कई वर्सों के रिकॉर्ड को तोड़ चुका है नेपाल जल अधिगरन छेतर में लगातार बारी बारिस के कारण कोशी नदी खत्रेक निसान से उपर बारी है फिर से बाड का डर लोगों को सताने लगा है किसानों के फसलों को भारी नुकसान होने का अनुमान बताया जा रहा है जलस्तर बढ़ने के साथ ही बाड का हाल जानने और देखने सेकरों के संख्या में लोग बांध पर और कोशी बराज पर आ रहे हैं आपस कर दो और नहां एवहां रिला प्रॉप मेरा जारी जढ़ें विला को एका कर दो बप्रो बाद़ करेंगा है